हेलो दोस्तों, एयरफोर्स की तरफ से बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ रही है बारहवीं पास और डिप्लोमा वाले कैंडिडेट के लिए, तो जिसमें पैंतीस सौ से ज़्यादा वैकेंसी है। तो आज का ये वीडियो दोस्तों आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि हम बात करेंगे इंडियन एयरफोर्स की आई हुई नई वैकेंसी के बारे में, जहां पे दोस्तों आप जो है अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन, और बाकी इन्फॉर्मेशन जो भी होगा मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा। पसंद आएगा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हम बात करते हैं, ये जो फॉर्म है दोस्तों आपका सत्रह जनवरी दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट होगा, जिसकी लास्ट डेट दोस्तों छः फरवरी दो हज़ार चौबीस रखी गई है। तो इस डेट को आप ध्यान रख लीजिए। यहाँ पे ऑनलाइन एग्जामिनेशन डेट भी दे रखा है जो आपका सेवनटीन मार्च दो हज़ार चौबीस में होगा। अब दोस्तों जैसे कि वीडियो में स्टार्टिंग मैंने बताया यहाँ पे कौन कौन से कैंडिडेट जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जो है बारहवीं पास के कैंडिडेट, साइंस वाले, विदाउट साइंस वाले और डिप्लोमा वाले कैंडिडेट जो है अप्लाई कर सकते हैं। पैंतीस सौ जो यहाँ पे वैकेंसीज़ हैं। यहाँ पे एज की बात करूँ दोस्तों तो अगर आपका डेट ऑफ बर्थ जो है दो जनवरी दो हज़ार चार के बाद है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे जो अपर एज लिमिट रखी गई है इस फॉर्म के लिए इक्कीस साल रखी गई है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन दोस्तों मैंने आपको बता दिया, बारहवीं पास के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। चाहे आपका साइंस है, जैसे आपका मान लीजिए आपने साइंस ले रखा है ट्वेल्थ में, मैथ फिजिक्स और इंग्लिश है, फिफ्टी परसेंटेज है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है मैकेनिकल से, इलेक्ट्रिकल से, इलेक्ट्रॉनिक्स से, ऑटोमोबाइल से, कंप्यूटर साइंस से, इंस्ट्रूमेंटेशन से, तो भी जो है आप यहाँ पे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे अगर आप मान लीजिए आपके साइंस नहीं है, आप आपने ट्वेल्थ से किया हुआ है सिंपल, तो भी जो आप अप्लाई कर सकते हैं। बस आपका इंग्लिश में जो है फिफ्टी फाइव परसेंटेज मार्क्स होना ज़रूरी है। दोस्तों ये जो वैकेंसी है ये अग्निवीर की तहत जो है निकाली गई है, अग्निवीर अग्निवायु की तरफ से। तो यहाँ पे दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो आप लोग को जाननी ज़रूरी है। दोस्तों यहाँ पे देखिए कौन कौन से कैंडिडेट जो अप्लाई कर सकते हैं, कितना सैलरी मिलेगी, क्या क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उसके रिगार्डिंग बात करते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों आपको इनिशियली चार साल जो है इनके मतलब अग्नि वायु के हिसाब से आपको रहना पड़ेगा, जहाँ पे दोस्तों इक्कीस हज़ार पर मंथ आपको यहाँ पे पहले साल, दूसरे साल जो है तेईस, तीसरे साल जो है पच्चीस और चौथे साल जो है अट्ठाईस हज़ार दिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपका चार साल कंप्लीट होने के बाद आपका पाँच लाख का यहाँ पे ये दिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगर आप यहाँ पे सेलेक्ट हो जाते हो फर्दर तो आपको जो है दस लाख की बाकी चीज़ें जो है मिलेगी और आपको जो यहाँ पे परमानेंट कर जाएगा। यहाँ ध्यान रखिएगा, अग्नि अगर आपने सुना होगा अग्निवीर स्किल सर्टिफिकेट या फिर अग्निवीर वायु वाला, तो वो जो है यहाँ पे उसका प्रोविज़न यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसीजर है दोस्तों उसमें जो है आपका ट्वेल्थ का साइंस का क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे, जहाँ पे दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो टेन प्लस टू का सिलेबस है और यहाँ पे एक घंटे का पेपर होगा फिजिक्स, मैथमेटिक्स, इंग्लिश लैंग्वेज में। अदर देन साइंस वाले कैंडिडेट के लिए पैंतालीस मिनट का पेपर होगा, जिसमें दोस्तों इंग्लिश लैंग्वेज का रहेगा और रीजनिंग वगैरह यहाँ पे पूछा जाएगा। और डिप्लोमा वाले कैंडिडेट के लिए दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो उनके लिए जो है एट्टी फाइव मिनट्स का जो है पेपर होगा, जहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे जो है दिया गया है सिलेबस। तो ये सब जो है आपसे क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे। आपको फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई करना है। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए दोस्तों आप जो है लिंक मैंने दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, आप उस लिंक को क्लिक करेंगे। उस लिंक में दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको रजिस्ट्रेशन करके फॉर्म को फिलअप करना है। ये कुछ इन्फॉर्मेशन आई है दोस्तों अग्निवीर इंडियन एयरफोर्स की तरफ से। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो इसको कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इसके साथ साथ दोस्तों हमारे चैनल में और भी बहुत सारी फ्रेशर्स वैकेंसी जो अपडेट है उसको भी आप एक बार देख लीजिए। धन्यवाद।